स्विस बैंक एक बैंक नहीं बलके स्विस बैंक में जितने भी बैंक है उन सब को स्विस बैंक कहा जाता है 1713 में स्विस बैंक ने एक रूल बनाया कोई भी स्विस बैंक किसी भी कस्टमर की कोई भी डिटेल शेयर नहीं करेगा सिरफ इतना बोलने पर ही फ्रांस और योरप के पावरफुल लोग अपना पैसा स्विस बैंक में जमा कराने लगे इस बात का फाइदा उठाके स्विस गोर्मिंट ने 1934 में एक और रूल बनाया स्विक्स बैंक किसी भी कस्टमर की डिटेल्स किसी दूसरी कंट्री से भी शेयर नहीं करेगा चाहे वो कस्टमर कितना बड़ा क्रिमिनल ही क्यों ना हो ऐसा करने पर 5 साल तक कैद और भारी फाइन लगेगा ऐसा करने पर पूरी दुनिया का स्विस बैंक पर भरोसा हो गया जिसका फाइदा स्विस गोर्मिंट बहुत अच्छे से उठा रही है अगर ये आप इंफर्मेशन जानते थे तो प्लीज लाइक करें नहीं जानते तो प्लीज मौर इंफर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्क्राइब करें